खेती संबंधित हर एक नए अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें the advance agriculture YouTube channel को और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर एक नई वीडियो आपको मिल सके सबसे पहले। तो इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं NPK घुलनशील खाद जीरो बावन चौंतीस को, यानी NPK घुलनशील खाद जीरो बावन चौंतीस फसलों में कौन सी अवस्था में कौन सी स्टेज पर छिड़काव करना चाहिए, कितना छिड़काव करना चाहिए, इसके अलावा क्यों छिड़काव करना चाहिए और आखिर क्या बेनिफिट हैं जीरो बावन चौंतीस के, और इसके अलावा कौन सी सावधानी रखनी चाहिए और सावधानी यदि नहीं रखी गई तो क्या नुकसान है, संपूर्ण जानकारी बताने वाले हैं। यानी आज की वीडियो में टोटल आपको बताएंगे NPK घुलनशील खाद जो जीरो बावन चौंतीस होती है उसके बेनिफिट, नुकसान और सावधानी के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और इस वीडियो को आप अभी लाइक कर दीजिए। तो एकदम सुनने में मिलता है NPK घुलनशील खाद। जी हाँ दोस्तों, इसका मतलब होता है NPK यानी नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम का एक कॉम्बिनेशन। एक तो जो घुलनशील खाद होती है जिसे हम पंप या किसी भी गनर में डालते हैं तो तुरंत ही टंकी में रिएक्ट करके तुरंत घुल जाती है, उसे हम घुलनशील खाद कहते हैं। ये मार्केट में अलग-अलग फॉर्मूलेशन में मिल जाती है। यह घुलनशील खाद होती है और इसको हम पत्तों पर छिड़काव कर सकते हैं। तो NPK जीरो बावन चौंतीस इसमें कॉम्बिनेशन होता है नाइट्रोजन जीरो परसेंट होती है यानी नाइट्रोजन इसमें नहीं होती है, फास्फोरस इसमें होता है यानी पी बावन परसेंट और
पोटेशियम की मात्रा होती है चौंतीस परसेंट।
तो सरल शब्दों में कहा जाए जो जीरो बावन चौंतीस है इसमें केवल फास्फोरस है और पोटेशियम का एक कॉम्बिनेशन है। तो अब क्यों ना हम बात कर लेते हैं कि फास्फोरस और पोटेशियम की हमारी फसलों में क्या ज़रूरत होती है और स्प्रे करेंगे तो क्या बेनिफिट होंगे। सबसे पहले पी यानी फास्फोरस। फास्फोरस का काम होता है जड़ों को मजबूत करना, नई जड़ों का विकास करना और तने को सबसे ज़्यादा मजबूती देना ताकि हमारी फसल हवा में झुके ना, गिरे ना और मजबूती देना होता है फास्फोरस का काम होता है। इसके अलावा इसमें जो बत्तीस परसेंट इसमें कॉम्बिनेशन होता है पोटेशियम का यानी पोटास का। तो पोटेशियम पोटास का काम होता है दानों को भरने का काम होता है और उत्पादन को बढ़ाने का काम होता है। अब उत्पादन इसमें कैसे बढ़ेगा? पोटेशियम दाने को भरने का काम करता है। यदि दाने आपके अच्छे तरीके से भरेंगे तो ज़रूर ये इजी बात है कि आपका उत्पादन में भी वृद्धि होगा। पौधे की सेहत को सुरक्षात्मक मतलब सुरक्षा प्रदान करता है पोटेशियम। तो इसमें यानी NPK जीरो बावन चौंतीस में फास्फोरस और पोटेशियम का एक कॉम्बिनेशन होता है। इसको आपको कौन-कौन सी क्रॉप में स्प्रे करना चाहिए? इसको आप सोयाबीन, गेहूं, चना, अरहर के अलावा धान, मूंगफली, मटर, मक्का और ज्वार, खीरा, लौकी, कद्दू, टमाटर, भिंडी, मिर्च, बैगन, गोभी, लहसुन, प्याज, आलू, इसके अलावा कपास, गन्ना, उड़द, केला और तरबूज जैसी फसलों में छिड़काव कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि जीरो बावन चौंतीस को हमको किस स्टेज पर छिड़काव करना चाहिए। तो कृपया ध्यान दीजिए, जब आपकी फसलें पुष्पन स्टेज में हों। जी हाँ दोस्तों, जब आपकी फसलों में फूल निकलना स्टार्ट हो रहे हों, निकल गए हों नहीं, जब निकलना स्टार्ट यानी निकलने का काम, निकलने की प्रोसेस यानी पुष्पन स्टेज में हो आपकी फसल, जब फूल निकल रहे हो उस टाइम आपको जीरो बावन चौंतीस का छिड़काव करना चाहिए, क्योंकि उस टाइम सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है फास्फोरस की और पोटेशियम की। तो कृपया ध्यान दीजिए, इसका जो डोज कुछ इस प्रकार है। मोटी रबी खरीफ की फसलों में आपको एक एकड़ में एक किलोग्राम स्प्रे करना चाहिए 200 लीटर पानी में। और इसके अलावा जो सब्जी वर्ग की क्रॉप होती है उसमें आपको एक एकड़ में 500 ग्राम छिड़काव करना चाहिए 200 लीटर पानी में। अब बात करते हैं कि इसके यदि सावधानी ना रखी गई तो क्या नुकसान है। तो सावधानी आपको ये रखने हैं कि NPK जितनी भी प्रकार की होती हैं, स्प्रे करने से पहले खेत में नमी होगी तो आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। यानी डोज को आप कम ज़्यादा बिल्कुल भी ना करें और खरपतवार नाशक के साथ मिक्स करके स्प्रे ना करें और खेत सूखा हो यानी खेत में नमी ना हो तब स्प्रे ना करें। यानी आप पहले पानी चला लें, फिर आप NPK चाहे जीरो बावन चौंतीस हो, उन्नीस उन्नीस हो, जीरो जीरो पचास हो, किसी भी NPK को आप तभी स्प्रे करें जब आपकी जड़ों के पास, जब आपकी फसल में थोड़ी सी नमी हो तब आपको स्प्रे करना चाहिए, जिससे फ़ायदा होगा। यदि आप ये सावधानी रखेंगे तो आपको कोई भी नुकसान नहीं होगा। अब इस बात कर लेते हैं इसकी प्राइस के बारे में। तो NPK जीरो बावन चौंतीस आपको एक किलोग्राम मार्केट में लगभग एक सौ पचास रुपये के आसपास मिल जाता है। तो मैं एक बार और रिपीट कर रहा हूँ, जो NPK घुलनशील खाद है यानी जीरो बावन चौंतीस है, इसको आप पुष्पन स्टेज में स्प्रे करना चाहिए। जब आपकी फसल किसी भी स्टेज में हो लेकिन फूल निकल रहे हो तब आप छिड़काव कर सकते हैं।